नमस्कार सर, सत्साहिव, सर क्या नाम है आपका, अमिद्दास, कहां के रहने वाले हैं, मैं गवाली और मत्विदेश का निवास थे हैं, भकिजी, सर संत्रामपाल जी महारा से नाम दिक्षा आपने कब ली, सोला सेतंबर दो यार्ज, सोला, सर संत्रामपाल जी महारा से नाम सर फिराप संत्रांपाल जी माराश की सरण में कैसे आए सर पूजा करने के बाप जूदी मेरे जिंदी में कुछ न कुछ परिसानी चलती रहती थी कभी कुच हो जाना मेरे पैर जब मैं 6 साल का थब पैर में लग गया था चोट साइकल में चला गया था पैर उसके बाद में मेरे बड़े होते होते हैं कुछ ना कुछ परिसानी चली रहती और कान के पीछे भी एक फोड़ा हो गया था मेरे उसका भी ऑप्रेशन वहाएदा छोटे में ही पर उसके बाद में मैं पूजा करता रहता था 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 वे रहना कुछ चलता ही रहता था वह य फ ऐता लख भार बाव holy पास जाना यह तैप अदर जाना भटक्ते रहना इतने पूजा करने के बापचुदी मेरा एक्षिंट हुआ 19 जनवरी 2016 में एक्षिंट के बाद मैं भी में दो तीन महीने बाद फत्री हो गई और ऑप्रेशन होने के बाद में भी मेरा थोड़े चील उठ गई पेर की जो रोड डली हुए उसमें फिर उसका ऑप्रेशन हुआ लेकिन मतलब लाइफ में कुछ ने कुछ चली रहा था उसी दोरान घर गर आकर जो रसंतरामपाल जी के जो सिस होते हैं वो पुस्तक सेवा करते हैं तो वहां से मुझे ग्यान गंगा पुस्तक मुझे मिली तो उस पुस्तक मैंने ऐसा ग्यान पढ़ा जो भाविश्मा कहीं पर भी किसी क कि पास भी नहीं है संतरामपाल जी ने पूरा सिरश्टी रशना खोल कर रख दी है मनुष कहां से आया है और उसे मनुष जीवन किसलिए मिला है उसे पढ़ने के बाद सोला तारिक नौव महीने दोयर सोला में संतरामपाल जी महारास से नाम दिख्षा लेते हैं उनको लाब होते ही चले गए जब से मैंने नाम दिख्षा लेने से पहले तब मेरा जो एक्षिंट हुआ था मैंने अपने प्यर को देखके समझ लिया था कि चलना तो दूर की बात है मैं खड़ा भी नहीं हो पाऊंगा मेरा इस तरीके से प्यर का एक्षिंट हुआ था उटो खताम हो गई और सर हमारे गर में किराय से एक लड़का रहता है वो पानी बरस आता हूँ पानी चत पर जाड़ा रहता हूँ निकाल लाता उसमें नाली में चत पर तो उसकी मम्मी नीचे बेटी हुई थी वो बोल ले ही क्या करना आरपर दूपर अवाल लगाने लगी तो जखका नीचे देखने लगा पाता नीचे जखते जखते हैं वो गिर गया अंतरामपल जी ने उससे बचा लिया नहीं तो पता न τι क्या हो जाता ए इतने जोड से आवाया ही मृले वालोंने भी सुनी थी सब उने आवाज सुनी देखने के लिए सब लोग आने लगे मोहले के कहने लगे के के लगई होगी बहुत लेकिन पता नहीं मालिक ने कैसे बचा लिया बहुत रह्म हुई मालिक की उस दिन मेरे जो 6MM की पत्री थी मैंने दवाई खाना बंद कर दी थी दोक्टर ने देखा कि जब और लोग की पत्री थी मैं दो पूड़ी से तीन पूड़ी निखा पाता था तेल का घी की रोटी भी निखा पाता था मेरे दर्द उठने लगता था और संत्रामपाल जी की दया से पत्री पूरी खतम हो चुकी है मेरी पत्री पता नहीं कहाँ किया मैं चाहाँ कुछ भी खा लेता हूं मेरे कोई दर्द नहीं होता फत्री बिल्कुल खतम हो चुकी है सर जब मेरा एक्षिंट होगा था तब मैंने यह देख लिया था कि पैर मेरा इस तरीके से चोट थी मेरे पैर में कि मेरे को चलना तो दूर में खड़ा नहीं हुपाँगा वो बंदा भक्ती के बाद में संत्रामपाल जी जुड़ने के बाद में इंट्रू के लिए गया था मैंने सुचा कि यसे ही कुछ टेस्ट होगा था संत्रामपाल जी मारास से नाम दिख्षा लेने के बाद आपको बहुत सारे लाप राप्त हुए तो जो सरदालों आज आपको देख रहा हैं उनके लिए आप क्या कहना चाहेंगे मैं संदेश तो नहीं दे सकता है सर मैं तो एक तास हूँ संत्रामपाल जी का ससंग बहुत चैनलों पर शुरू हो चुका है साथना टीव पर भी साड़े साथ से साड़े आठ तक आता है और इसबर्ट चैनल पर भी आता है बहुत चैनलों पर आता है तो उसमें जो नीचे पीली पट्टी चलती उसमें नमर दी रहते हैं उन नमरों से फोन लागा संत्रामपाल जी महारा से नाम दे चले सकते हैं धन्यवाद सर सच साई